हेलो गाइस गुड मॉनिंग और बहुती सुंदर नजा रहा है आज यहां का बारिस काफी हुई थी और चारो दरफ पानी भरावा है और आप देख सकते हैं यहां का जो भी कलाइमेट है ऐसा लग रहा है जैसे कि हम नौंबर या दिसंबर के मैने में जब धुंद पड़ जा एकदम धुन जमी हुई है दिखनी रहा है आप देखिए चारो तरफ काफी अच्छा ना जा रहा है कभी यहां के जो मौसम है उसके बारे में बिल्कुल पता नहीं चल पाता कभी एकदम उमस भरी गरी में होती है बिल्कुल ऐसा थकान सी महसेस होती है और कभी-कभी इतनी जमा जम बारीज होती है कि अभी यह जैकेट निकालने पड़ी रहत को ठंडा सबी में से सोने लगा था और अभी भी कोहरा जमावाय पूरा अभी भी कुछ बूंदे परती बारेज की अभी पूरी संभावना कभी भी किसी भी टाइम यहां पर बारेज आती है क्योंकि यह चैरापुंजी से लगतावा एरिया है और यहां पर काफी बारिस होती है और काफी सांदर नजारा ये तिरपुरा की पाड़ियों के बीच में और काफी धुन्द जमी हुए चारो तरफ विजिविल्टी लेबल बहुत ही कम है क्योंकि काफी बारिस हुई बहुत ही ज्यादा बारिस हुई जिसका नहीं पूरा धुन जमावा है और मौसम भी काफी अच्छा हो रखा है कई दिनों से यहां पर कंटिन्यू बारिस चलती हुई और अच्छा ना जारा और कल भी प्रैक्टिस नहीं कर पाया क्योंकि काफी बारिस थी अभी भी हर जगे पानी भरावा यह पर और अभी भी पूरा बारिस आने ही वाली है इसलिए थोड़ा साज वार्मप किया जाए अच्छा ना जा रहा अच्छा मौसम आज तो मौसम देखके दिल खुज हो रहा है ऐसा लग रहा है जैसे अपने उत्राखंड में आ गया है एक्दम ठंडा और चंडी हुआ चलत अब ही मिलता हूँ मैं थोड़ा वार्मप करने के बाद करया है रहाँ में जाए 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 बश्का जाए जाए पर अवाज है यहाँ जीहाँ जाए लिए्याँ पाए भाद साए में बाती बार्यश सद्दया मिलता है वो किस लो कि लुड़ रुड़ पनि घुड़ आब लागा झाल